दोस्तों, धान की फसल में 30 से 50% तक उत्पादन प्रभावित होता है खरपतवारों की वजह से। जो किसान साथी अपनी धान की फसल में खरपतवारों का उचित समय पर सही तरीके से नियंत्रण कर लेता है वो अपनी फसल का उत्पादन 30% तक बढ़ा लेता है। और जो किसान साथी फसल में थोड़ी सी लापरवाही की वजह से खरपतवारों का सही समय पर नियंत्रण नहीं कर पाता है उसका उत्पादन 30 से 50% तक कम निकलता है। तो आज के वीडियो में हम आपको यही बताएंगे कि धान की बुआई के तुरंत बाद से पौधे की 30 दिन के भीतर में खरपतवारों का कैसे नियंत्रण कर सकते हैं, कौन से रसायनों का प्रयोग करना चाहिए खरपतवारों का नियंत्रण करने के लिए, किस समय करें और कितनी मात्रा में करें, जिससे कि आपकी फसल की अच्छी ग्रोथ हो सके, अच्छे से कल्ले निकल सके, अच्छी प्रकार से उसकी फुटान हो सके और आप धान की फसल से 30% तक अधिक उत्पादन प्राप्त कर सके। तो इसके लिए आप वीडियो पूरा देखिए। अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आने वाली वीडियो का आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। दोस्तों, आपने धान की रोपाई कर दी है और सभी प्रकार के खरपतवारों को उगने से पहले ही नष्ट करना चाहते हैं तो इसके लिए आप प्रेटिलाक्लोर 50% EC herbicide का प्रयोग कीजिए। इसे बाजार में अलग अलग कंपनियों के द्वारा अलग अलग नाम से बेचा जाता है। तो आप अच्छे रिजल्ट के लिए सिजेंटा कंपनी का रिफिट herbicide काम में लीजिए। इसका प्रयोग की अगर बात करें तो इसका प्रयोग आप धान की रोपाई के बाद में 4 दिन के अंदर इसका प्रयोग कर सकते हैं। खरपतवारों को उगने से पहले इसका प्रयोग कीजिए। ये लिक्विड रूप में आता है। इसकी आपको 500 ml प्रति एकड़ के हिसाब से डायरेक्ट बोतल से खेत में छिड़काव करना है। किसी प्रकार का इसमें वाटर वगैरह आपको नहीं मिलाना है। डायरेक्ट खेत में घूम कर दाएं से बाएं इसका छिड़काव कर दीजिए। इसका प्रयोग करते समय धान के खेत में 2 से 3 सेंटीमीटर पानी भरा होना चाहिए, क्योंकि ये रसायन पानी के ऊपर परत बनाता है। दोस्तों, इसका प्रयोग करने के बाद खेत का पानी किसी भी तरह से खेत से बाहर नहीं निकलना चाहिए, नहीं तो पानी के साथ में यह दवा भी बहकर बाहर निकल जाती है। इस रसायन के प्रयोग से सभी प्रकार के खरपतवार, चौड़ी व सकड़ी पत्ती वाले को कंट्रोल किया जा सकता है। दोस्तों, प्रेटिलाक्लोर 50% EC पानी पर परत बनाता है और कई बार यह परत टूटने पर सही से खरपतवार कंट्रोल नहीं हो पाते हैं। तो इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए कंपनियों ने प्रेटिलाक्लोर 37% AW launch किया है, जो पानी में परत न बनाकर पानी के नीचे मिट्टी की सतह पर परत बनाता है। इसका प्रयोग भी आप प्रेटिलाक्लोर 50% EC की तरह ही कीजिए। इसका प्रयोग आपको धान की रोपाई के बाद 4 दिन के भीतर करना है। इसका प्रयोग के लिए आप 600 ml प्रति एकड़ के हिसाब से छिड़काव कीजिए।
इसके प्रयोग के समय पर्याप्त मात्रा में पानी होना जरूरी नहीं है, यह मिट्टी की सतह पर परत बनाता है। प्रेटिलाक्लोर 37% EW सभी प्रकार के चौड़ी व सकड़ी पत्ती वाले खरपतवारों को उगने से पहले ही कंट्रोल कर लेता है। दोस्तों, ये दोनों herbicide खरपतवारों को उगने से पहले मारते हैं, परंतु कई बार किसान जानकारी के अभाव में या किसी अन्य कारण से शुरुआती अवस्था में खरपतवारों को नष्ट नहीं कर पाता है। तो ऐसी कंडीशन में आप खरपतवारों की 2 से 5 पत्ती अवस्था में भी इन्हें नष्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए आप nominee gold herbicide का स्प्रे कर सकते हैं। इसमें Bispyribac Sodium 10% SC form में साल्ट आता है। नॉमिनी गोल्ड को आप 100 ml प्रति एकड़ के हिसाब से स्प्रे कीजिए। दोस्तों, आपको यह ध्यान रखना है कि नॉमिनी गोल्ड का स्प्रे करते समय खेत में पानी नहीं होना चाहिए और स्प्रे करने के 2 से 3 दिन बाद में खेत में पानी जरूर लगा देना चाहिए, क्योंकि पानी लगाने से यह दवा खेत में पूरी तरह एक्टिव हो जाती है और खरपतवारों की जड़ों को आसानी से नष्ट कर देती है। और अच्छा रिजल्ट पाने के लिए खेत में पानी 4 से 5 दिन तक कम से कम बना रहना चाहिए। नॉमिनी गोल्ड का प्रयोग आप धान के खेत में खरपतवारों की 2 से 4 पत्ती अवस्था पर या फिर धान की रोपाई के 15 से 20 दिन के बाद में प्रयोग कीजिए। यदि इसका प्रयोग आप 30 दिन या फिर 35 दिन के बाद में करते हैं तो इसका रिजल्ट आपको थोड़ा कम देखने को मिलेगा, क्योंकि धान की फसल खेत को पूरी तरह ढक लेती है, इस कारण खरपतवारों की पत्तियों पर रसायन नहीं पहुंच पाता है। दोस्तों, आप नॉमिनी गोल्ड की जगह काउंसिल एक्टिव herbicide का प्रयोग भी कर सकते हैं। यह ट्राइफामोन 20% प्लस इथोक्सीसल्फ्यूरान 10% WG form में आता है। खरपतवारों को उगने के बाद में मारता है। बायर कंपनी ने लॉन्च किया है, जो एक नया प्रोडक्ट है। इसका प्रयोग आप नॉमिनी गोल्ड की तरह ही खरपतवारों को उगने के बाद में 2 से 4 पत्ती अवस्था पर कीजिए। इसका 90 ग्राम का एक पैकेट आता है, जो 1 एकड़ में छिड़काव करने के लिए पर्याप्त रहता है।
धान का आधुनिक खरपतवार नाशक ये विभिन्न प्रकार के घास और चौड़ी पत्ती वाले खरपतवारों का प्रभावी नियंत्रण करता है और फसल रहती है स्वस्थ और हरी भरी, वो भी लंबे समय तक। और तो और ये फसल के लिए है बिल्कुल सुरक्षित। इस आधुनिक रसायन के उपयोग से आप निंदाई के लिए होने वाले मजदूरों का खर्चा बचा सकते हैं और भरपूर उपज से अपना मुनाफा बढ़ा सकते हैं।
दोस्तों, आप धान की वैरायटी, खेत की मिट्टी और पानी के अनुसार किसी भी एक herbicide का प्रयोग कीजिए, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। साथ ही निश्चित ही आपकी धान की फसल का उत्पादन भी बढ़ेगा। दोस्तों, इन herbicide से संबंधित आपका कुछ भी सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। साथ ही आप वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दूसरे किसानों के हित में वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। धन्यवाद।